So hello everybody my dear student friends इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स को एक एक करके क्लियर करने जा रहा हूं। मैंने जब से रिजल्ट निकला है बहुत सारे कॉमन क्वेश्चंस मैंने फेस किया है। अब मैं सोच रहा हूं कि भाई पर्सनली तो रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि क्लासेस में रहते हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना उसके ऊपर प्रॉपरली एक वीडियो बना करके आपके सारे क्वेश्चंस को इंटरटेन कर लिया जाए और प्रोबेबली आपके सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिल जाएंगे। भाइयों और बहनों, पहला सवाल कि आप लोगों में जिनका सप्ली हुआ है सेम फाइव में, उन लोगों का एग्जाम कब होगा? देखिए, उन लोगों का एग्जाम जब ऑड सेमेस्टर का एग्जाम होगा, मतलब कि दिसंबर में हो चाहे जनवरी में हो, तो रिजल्ट आते आते आपका समझिए मार्च अप्रैल हो ही जाएगा अगला साल का। पहला बात। दूसरा बात, क्या आपके मार्कशीट में लिखा रहेगा कि आप सप्ली हो? भाइयों और बहनों, ऐसा कुछ भी लिखा हुआ नहीं रहता है मार्कशीट में। तीसरा बात, आपने जो भी मार्क्स पाया है जिसमें आप पास हो, उसका मार्क्स के साथ सप्ली जब आप अगला, अगला बार एग्जाम दोगे सप्ली वाला पेपर का, तो एक फ्रेश मार्कशीट आपको इश्यू कर दिया जाएगा, तो इसमें चिंता का कोई बात नहीं। फोर्थ पॉइंट कि आपके मार्कशीट में डेट नहीं लिखा रहेगा, आप जिस बैच के हो उसी बैच के ग्रेजुएट कहलाओगे आप। क्योंकि आप लोगों में बहुत सारे बच्चे पूछ रहे कि क्या मेरा मार्कशीट में 2024 आ जाएगा? नहीं, आपके मार्कशीट में जब का ग्रेजुएट रिजल्ट का डेट होगा वही डेट होगा। बस क्या हो गया, आपका टाइम जो है वो लैप्स हो गया। My dear student, और एक कॉमन क्वेश्चन आप लोगों में सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि अगर हम इको में फेल हैं तो क्या हमको मैथ्स का भी एग्जाम देना होगा, और मैथ्स में फेल है तो क्या हमको इको का भी एग्जाम देना होगा? दोस्तों, आपको अगर याद होगा, मैं जब क्लास एग्जाम्स होते थे मैं रोज चिल्ला चिल्ला के एक ही बात कहता था कि इको मैथ्स मिला के पास होना है। बट आप लोगों में कुछ कुछ बच्चे कमेंट भी कर देते थे कि ना আমার স্যার এই বলেছে, আমার স্যার ওই বলেছে, হেনা বলেছে, তেনা বলেছে। তো আমি সবসময় একটাই কথা বলতাম कि इको और मैथ्स में मिला के पास होना है, और आज वही है। आप रिजल्ट जाकर देख लो, इको मैथ्स में मिला करके मार्क्स पास होना है, और जिन बच्चों का सप्ली इको और मैथ्स में हुआ है, you have to give both the papers next year. Yes my dear student friends, painful but this is the reality that you have to give both the paper next year. ठीक है बाबू। और इसके अलावा अगर कोई आपका पर्सनल क्वेश्चन है, और एक क्वेश्चन है बच्चे, बच्चे जो हमसे पूछ रहे हैं कि मेरा किसी का सात आया, किसी का नौ आया, किसी का दस आया, तो लोग सोच रहे हैं कि क्या मैं रिव्यू में दूं, रीचेक में दूं। Personally speaking my dear student friends, आपको अगर रिव्यू रीचेक में देना है तो मेंटल सेटिस्फैक्शन के लिए दे दीजिए। बट अगर आप ये सोच रहे हो कि सात और दस मार्क्स वाला 24 हो जाएगा तो शायद आप गलत हो। और आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चों को 24 ही मिला है, that mean उनका 23 था, उनको ग्रेस मार्क करके 24 कर दिया गया है। तो जो भी बच्चों का 22 है, 21 है, आप दे सकते हो, there is a 10% chance, 2% chance कि आपका मार्क्स बढ़े। बट दोस्तों, जहां तक मैं सीयू को जानता हूं, मेरा जो एक्सपीरियंस है, सीयू में मार्क्स नहीं बढ़ेगा रीचेक में। बट स्टिल अगर आपको देना है तो आप मेंटल सेटिस्फैक्शन के लिए दे दीजिए। जैसे रिव्यू और रीचेकिंग का अपडेट आएगा हम आपको वीडियो देकर के अपडेट दे देंगे। तब तक के लिए सेम सिक्स के क्लासेस धमाकेदार वे में चल रहे हैं, तो ज्वाइन करिए सेम सिक्स के क्लासेस और धमाका मचा देंगे सेम सिक्स में। फाइव में मचाया है, सिक्स में भी मचाएँगे। रिज़ल्ट देखिए ना फाइव का, खतरनाक रिज़ल्ट है। Thank you guys.